ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है, ज़िंदगी से प्यार करो। ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है, ज़िंदगी से प्यार करो। अगर हो रात तो सुबह का इंतज़ार करो। वो पल भी आएगा मेरे दोस्त जिसका तुझे इंतज़ार है। वो पल भी आएगा मेरे दोस्त जिसका तुझे इंतज़ार है। बस खुद पर भरोसा और वक्त पर एतबार करो। हेलो फ्रेंड्स, आपका अपने चैनल study4genius में स्वागत है। गाइस, हम लेकर आए हैं आपके लिए gk gs का, फिर आपका डोज पूरा लेकर आए हैं। और आप सभी को बताते चले गाइस कि हम दो वीडियो आपको दे चुके हैं बैक टू बैक, जिसमें हम लोगों ने क्वेश्चन किए थे दो सौ दो सौ दो सौ दो सौ के हम लोग क्वेश्चन सेट कर चुके हैं गाइस दो वीडियो में, और ये आपकी थर्ड वीडियो है। इसमें भी हम लोग जो है गाइस 200 कंप्लीट करने वाले हैं। अपना टारगेट जो है 200 क्वेश्चन का है और हम लोग जो है वो कंप्लीट करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में शीत मरुस्थलों को किस नाम से जाना जाता है? तो किस नाम से जाना जाता है गाइस? राइट आंसर आपका हो जाएगा टुंड्रा। किसको? तो विश्व में शीत मरुस्थलों को। करेक्ट आपका आंसर हो गया टुंड्रा। नेक्स्ट है कि अटलांटिक महासागर का सबसे गहरा भाग है। कौन सा भाग पूछा है? तो सबसे गहरा भाग पूछा है तो उसका नाम है गाइस आपको बताना है Puerto Rico trench. Puerto Rico Rico trench आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट है कि समुद्र तल की सतह पर लगभग कितना प्रतिशत घिरे हुए हैं? तो कितना प्रतिशत जो है वो घेरे हुए हैं गाइस? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा सेवेंटी परसेंट। विश्व में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा सागर है, तो सबसे बड़ा जो सागर है आपका वह गाइस है दक्षिण चीन सागर। कौन सा दृष्टि सबसे बड़ा सागर किसमें? विश्व में क्षेत्रफल की दृष्टि से। चलिए अगला पॉइंट है आपका कि किसे पांच सागरों का पत्तन कहा जाता है? गाइस आपको बताना है किसे जो है पांच सागरों का पत्तन कहा जाता है, तो वह कहा जाता है मास्को को। करेक्ट आंसर है मास्को। नेक्स्ट है कि विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? तो विश्व का जो सबसे बड़ा मरुस्थल है गाइस वो आपका है सहारा मरुस्थल। करेक्ट आंसर आपका सहारा मरुस्थल हो जाएगा। नेक्स्ट है कि विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है? कैसी झील है गाइस? तो सबसे बड़े खारे पानी की, सबसे बड़े खारे पानी की झील आपको बतानी है, तो वह है आपका कैस्पियन सागर। करेक्ट आंसर है। अगला है कि बायोमा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है गाइस? आपको उस नदी का नाम बताना है जो बायोमा जलप्रपात नदी पर स्थित है, तो उसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा गाइस जैरे नदी। जैरे नदी आपका जो है ऑप्शन बिल्कुल राइट है। चलिए नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, पनामा नहर के उत्तरी सिरे पर कौन सा पत्तन स्थित है? तो गाइस कौन सा पत्तन स्थित है? तो वह है आपका कोलोन। कोलोन जो पत्तन है वह स्थित है, कहाँ पे स्थित है? तो पनामा नहर में स्थित है। चलिए पनामा नहर के उत्तरी सिरे पर स्थित है। अगला कि पनामा नहर जो है गाइस आपके, यह नहर दक्षिण सिरे पर स्थित पत्तन क्या, क्या नाम है? तो इसका क्या नाम है गाइस? तो पनामा ही नाम है। चलिए अगला है कि किस महाद्वीप को श्वेत महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? तो उस वो नाम है आपका गाइस अंटार्कटिका। जो अंटार्कटिका है इसी को हम लोग जो है श्वेत महाद्वीप के नाम से भी जानते हैं।
किस महाद्वीप की संरचना अंग्रेजी के एस अल्फ़ाबेट अक्षर से हुई है? अंग्रेजी के एस अल्फ़ाबेट अक्षर से हुई है, वह कौन सा आपका जो है गाइस महाद्वीप है आपका? तो बिल्कुल वह आपका महाद्वीप है अंटार्कटिका महाद्वीप हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा महाद्वीप पूर्ण रूप से दक्षिण गोलार्ध में स्थित है? तो पूर्ण रूप से गाइस कहाँ स्थित है? तो दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। तो वह आपका है गाइस ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया जो महाद्वीप है आपका कहाँ पे स्थित है? तो दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। अगला है कि महाद्वीप कैसे अलग हुए थे? तो आपको बताना है कि महाद्वीप है वह कैसे जो है अलग हो गए थे। तो वह कौन सा आपकी क्रिया थी? वह थी आपकी विवर्तनिक क्रिया के माध्यम से जो है महाद्वीप अलग हो गए थे। चलिए अगला है कि द्वीपों की सर्वाधिक संख्या किस महाद्वीप में देखने को मिलती है? तो द्वीपों की जो सर्वाधिक संख्या गाइस आपको किस महाद्वीप में देखने को मिलेगी? तो वह है आपका प्रशांत महासागर में देखने को मिलेगी। नेक्स्ट है कौन सा देश सबसे ज़्यादा द्वीप समूह से मिलकर बना है? आखिर ऐसा कौन सा गाइस देश है जो सबसे ज़्यादा द्वीप समूहों से मिलकर बना है? तो वह आपका है इंडोनेशिया। इंडोनेशिया बिल्कुल करेक्ट आंसर है। सहारा मरुस्थल किस महाद्वीप में है? तो बताइएगा सहारा मरुस्थल जो है वह किस महाद्वीप में स्थित है गाइस? तो वह आपका जो महाद्वीप है वह आपका है अफ्रीका महाद्वीप, करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है कि किस महासागर को छिपता हुआ महासागर कहा जाता है? आखिर ऐसा कौन सा महासागर है जिसको हम लोग छिपता हुआ महासागर कहते हैं? तो वह आपका है गाइस आर्कटिक महासागर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सबसे लवणीय सागर है, जिसमें लवणीय का मतलब ये होगा जिसमें सबसे ज़्यादा नमक पाया जाता है, ऐसा कौन सा सागर है? तो गाइस वह आपका है मृत सागर। चलिए नेक्स्ट है कि हिंद महासागर और लाल महा और लाल सागर को कौन सी जल संधि जोड़ती है? कौन सी जल संधि जोड़ती है किसको? तो गाइज आपको बताना है जो हिंद महासागर है, हिंद महासागर हो गया आपका, और कौन सा हो गया? और लाल सागर हो गया। लाल सागर के साथ साथ में हिंद महासागर है, तो ये कौन सी जल संधि जोड़ती है? तो आपके बाब अल मंदेब करेक्ट हो, हो जाएगा। अगला है कि सर्वाधिक संख्या में स्थल रुद्ध देश किस महाद्वीप में है? तो किस महाद्वीप में है गाइस स्थल रुद्ध देश कौन से महाद्वीप में है? तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा अफ्रीका महाद्वीप में है। नेक्स्ट है कि अफ्रीका के रूम सागरी तट पर कौन सा बंदरगाह है? रूम सागरी तट पर गाइस कौन सा बंदरगाह स्थित है? तो वह है आपका सिकंदरिया। करेक्ट आंसर है सिकंदरिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हम्बनटोटा बंदरगाह कहाँ पे स्थित है? जो आपका हम्बनटोटा बंदरगाह है गाइस यह कहाँ पे सिचुएटेड है? तो श्रीलंका में सिचुएटेड है। इस टाइम पे जो है यह चाइना के अंडर में है। चलिए अगला है कि विश्व की सर्वाधिक लवणीय झील है। तो विश्व की जो है सर्वाधिक लवणीय झील कौन सी है? वह है गाइस आपके वान झील। वान झील करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा वान झील। चलिए नेक्स्ट है कि समुद्र तल से सर्वाधिक चीनी झील है, सब सर्वाधिक नीची, सबसे नीची झील कौन सी है? तो वह आप, है आपके गाइस मृत सागर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विक्टोरियन झील अब स्थित है, तो बताइएगा जो विक्टोरियन झील है गाइस या कहाँ पे अब स्थित का है या फिर स्थित का है, बात एक ही होती है, तो कहाँ पे स्थित है? तो यह आपके पूर्वी अफ्रीका में स्थित है। अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कौन सी है बताइएगा। अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील पूछा है कौन सा है, वो आपका विक्टोरिया झील जो है वह सबसे बड़ी झील है। चलिए नेक्स्ट है कि नियाग्रा जलप्रपात जो है किस नदी पर स्थित है? तो यह आपके हो जाएगा सेंट लॉरेंस नदी पर जो है सिचुएटेड है, स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि पनामा जल जल पनामा जल मरुड मध्य, पनामा जल डमरू मध्य गाइस, ठीक है, पनामा जल जल डमरू मध्य के आर पार नहर खोदने का विचार रखा था, तो किसने रखा था? यह रखा था हम्बन बोल्ट ने गाइस। किसने रखा था? तो हम्बन हम बोल्ट ने रखा था। अगला कि किस महाद्वीप को महाद्वीपों का महाद्वीप कहा जाता है? तो वह आपका हो जाएगा एशिया महाद्वीप को जो है महाद्वीपों का महाद्वीप कहा जाता है। अगला है कि किस महाद्वीप को विज्ञान के लिए समर्पित महाद्वीप कहा जाता है? तो वह आपका हो जाएगा अंटार्कटिका, जो आपका महाद्वीप है, इसी को हम लोग समर्पित महाद्वीप के नाम से जानते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है कि एशिया महाद्वीप की सबसे बड़ी झील है, तो सबसे बड़ी झील गाइस कौन सी है एशिया महाद्वीप की? वह आपका कैस्पियन सागर। अगला कि कौन सा महाद्वीप मरुस्थल विहीन है? तो कौन सा महासागर है जो मरुस्थल विहीन है गाइस? वह हो जाएगा आपका यूरोप महाद्वीप। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है कि अल गेजीरा रेगिस्तान किस देश में स्थित है? जो आपका अल गेजीरा गाइस रेगिस्तान है वह किस देश में स्थित है? तो वह स्थित है गाइस सूडान में। चलिए नेक्स्ट आपका है कि मारिया मरियाना ट्रेंच किस महासागर में स्थित सबसे गहरा सबसे गहरा ट्रेंच है? कौन सा? तो मरियाना ट्रेंच किस महासागर में स्थित सबसे गहरा ट्रेंच है? तो वह हो जाएगा गाइस प्रशांत महासागर। करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा प्रशांत महासागर। नेक्स्ट है कि काला सागर, जिसे हम लोग ब्लैक सी के नाम से भी जानते हैं, तो बताना है जो आपका काला सागर है ब्लैक सी किस देश के दक्षिण में स्थित है? तो रूस के गाइस दक्षिण में स्थित है। चलिए करेक्ट आंसर हो गया आपका। नेक्स्ट है कि विश्व में सबसे बड़ी खाड़ी है, तो विश्व की जो सबसे बड़ी खाड़ी है तो वह कौन सी है? वह है मैक्सिको की खाड़ी। कौन सी है गाइस? तो मैक्सिको की खाड़ी करेक्ट आंसर है। विश्व की सबसे चौड़ी जल संधि कौन सी है? विश्व की सबसे चौड़ी जल संधि कौन सी है? तो वह आपके डेविस जल संधि जो है, करेक्ट आंसर हो जाएगा डेविस जल संधि। चलिए अगला है कि कौन सा बंदरगाह यूरोपोर्ट यूरोपोर्ट के नाम से जाना जाता है? बताना है यूरोपोर्ट के नाम से जो है आपका कौन सा बंदरगाह जाना जाता है? तो वह गाइस है आपका रॉटरडम। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? रॉटरडम। चलिए नेक्स्ट है कि यूरोप का सर्वाधिक महत्वपूर्ण बंदरगाह रॉटरडम किस देश में स्थित है? तो यह किस देश में गाइस स्थित है? तो नीदरलैंड देश में स्थित है।
नेक्स्ट है कि कौन सा सागर ईरान की सीमा को स्पर्श करता है? तो ईरान की सीमा को गाइस कौन सा सागर जो है स्पर्श करता है? तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा कैस्पियन सागर। करेक्ट आंसर आपका कैस्पियन सागर। किस महाद्वीप का क्षेत्रफल सबसे कम है? सबसे कम क्षेत्रफल आपसे पूछा है, उस महाद्वीप का नाम क्या है? तो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है वह। अगला कि कौन सा द्वीप नई दु, नई दुनिया के नाम से जाना जाता है? तो बताइएगा गाइस कौन सा आपका जो आपका गाइस कौन सा द्वीप है जो नई दुनिया के नाम से जाना जाता है? वह है उत्तरी अमेरिका। ठीक है, उत्तरी अमेरिका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर अमेरिका। किस महाद्वीप को पश्चिमियों का महाद्वीप, पक्षियों का महाद्वीप कहा जाता है? पक्षियों का महाद्वीप किसे कहते हैं? वह कहते हैं दक्षिण अमेरिका को जो है पक्षियों का महाद्वीप कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि एशिया महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर है। तो एशिया महाद्वीप का जो सर्वोच्च का पर्वत शिखर कहाँ पे गाइज है, कौन सा है? वह आपका माउंट एवरेस्ट जो है आपका सर्वोच्च पर्वत शिखर है। किसका है? तो एशिया महाद्वीप का है। अगला है कि क्षेत्रफल और आयतन के आधार पर विश्व की सबसे बड़ी झील है। तो बताएगा विश्व की सबसे बड़ी झील किसके आधार पर गाइस? तो आयतन के आधार पर। तो यह आपके कैस्पियन सागर जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा कैस्पियन सागर। किस देश की तटीय रेखा विश्व में सबसे लंबी है? तो विश्व में सबसे लंबी किस तटीय रेखा है गाइस, किस देश की है? तो वह कनाडा की है, कनाडा। स्टेनली जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? बताइएगा जो आपका स्टेनली जलप्रपात है वह किस नदी पर स्थित है? तो वह है कांगो नदी पर स्थित है। स्वेज नहर किन दो सागरों को जोड़ती है? तो बताइएगा जो स्वेज नहर है गाइस यह किन दो सागरों को जोड़ती है? तो भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ती है, भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ती है। किस महाद्वीप में सरीसृप प्राणी पाए जाते हैं? सरीसृप का मतलब हो गया गाइस रेप्टाइल्स प्राणी जो है पाए जाते हैं, तो अंटार्कटिका करेक्ट आंसर हो जाएगा। संसार का सबसे आर्द्र महाद्वीप है, तो संसार का गाइस सबसे आर्द्र महाद्वीप बताना है, वह आपका दक्षिण अमेरिका हो जाएगा। कौन सा? तो दक्षिण अमेरिका। अगला है कि कालीमंतान किस द्वीप का अंग है? कालीमंतान किस द्वीप का अंग है? तो यह है गाइस बोर्नियो का, ठीक है, बोर्नियो करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारत का दक्षिणतम द्वीप कौन सा है? भारत का जो दक्षिणतम द्वीप है वह कौन सा है? तो आपका हो जाएगा ग्रेट निकोबार। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा द्वीप इंडोनेशिया का हृदय स्थल कहा जाता है? क्या कहा जाता है? तो इंडोनेशिया का हृदय स्थल कहा जाता है, वह जावा को हम लोग कहते हैं। जावा को जो है क्या कहते हैं? इंडोनेशिया का हृदय स्थल कहते हैं। भारत एवं बांग्लादेश के मध्य विवाद किस द्वीप को लेकर था गाइस? तो वह किस, आपको बताना, भारत और बांग्लादेश के मध्य जो विवाद है यह किस द्वीप को लेकर था? वो उस द्वीप का नाम है न्यूमर द्वीप। न्यूमर द्वीप को लेकर जो है किसमें विवाद था? तो भारत और बांग्लादेश के बीच में। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि जो आपका न्यूबियन मरुस्थल है यह कहाँ स्थित है? तो न्यूबियन मरुस्थल का इस कहाँ पे है? तो आपको सूडान में देखने को मिलेगा।
चलिए अगला क्वेश्चन है कि कौन उष्ण मरुस्थल का उदाहरण प्रस्तुत नहीं करता है? तो कौन है जो उष्ण मरुस्थल का जो उदाहरण है प्रस्तुत नहीं करता है? तो जो आपका गोबी गाइस मरुस्थल है ना, यह उष्ण मरुस्थल में नहीं आता है। अगला है कि सेलिबिस सागर कहाँ स्थित है? तो सेलिबिस सागर गाइस फ्रेंड्स कहाँ पे स्थित है? तो ये आपको दिखेगा आर्कटिक महासागर में, आप जब जाएंगे तो वहाँ पे आपको सेलिबिस सागर दिखेगा। पाक जल संधि किन दो देशों को अलग करती है? किन दो देशों को गाइस अलग करती है? तो भारत और श्रीलंका को जो है यह अलग करती है पाल पाक जल संधि। अगला है कि भूमध्य सागर एवं अटलांटिक महासागर को जोड़ने वाली जल संधि है, तो उस जल संधि का नाम है जिब्राल्टर जल संधि। चलिए अगला क्वेश्चन है कि कौन सी एक कौन सी एक झील है जो तंजानिया एवं युगांडा के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है? तो वह आपकी झील है गाइस विक्टोरिया झील। विक्टोरिया झील जो है आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। किसके बीच बनाती है? तो तंजानिया एवं युगांडा के बीच में अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है। विक्टोरिया जलप्रपात किस नदी से संबंधित है गाइस? तो यह आपके ज़ैम्बेजी नदी से संबंधित है। अगला है कि पनामा नहर किन दो महासागरों को जोड़ती है? तो यह जोड़ती है प्रशांत महासागर और साथ ही साथ अटलांटिक महासागर को जो है यह क्या, क्या करती है? तो यह जोड़ती है। स्वेज नहर के खुलते ही किस के बीच समुद्री यात्रा का मार्ग छोटा हो गया? तो बताइएगा साथी, स्वेज नहर के खुलते ही किस के बीच जो है समुद्री यात्रा का मार्ग जो है वह छोटा हो गया, वह आपका हो जाएगा लंदन व चेन्नई का मार्ग जो है छोटा हो गया। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप से होकर कौन सी अक्षांश रेखा गुजरती है? तो यह गुजरती है मकर रेखा जो है कहाँ से गुजरती है? तो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप से होकर अक्षांश रेखा गुजरती है। अगला कि किस महाद्वीप को अग्निद्वीप के नाम से जाना जाता है? तो अग्निद्वीप के नाम से किस द्वीप, किस द्वीप को अग्निद्वीप के नाम से हम लोग जानते हैं गाइस? तो वह हो जाएगा आइसलैंड। चलिए अगला कि जापान का नागासाकी नहर जो है किस द्वीप पर स्थित है? तो जापान का नागासाकी नहर है किस द्वीप पर सिचुएटेड है? तो यह आपका क्यूशू, क्यूशू जो द्वीप है उसी पे स्थित है। अगला है कि सोनोरन जल, जल सोनोरन मरुस्थल जो है किस देश में स्थित है? तो सोनोरन मरुस्थल गाइस किस देश में स्थित है? तो मैक्सिको में स्थित है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि रूब अल खाली किस देश का मरुस्थल है? तो जो आपका रूब अल खाली है यह किस देश का मरुस्थल है? तो यह है आपके सऊदी अरब का एक मरुस्थल है। महासागरों की सर्वाधिक गहराई कितने मीटर में है? तो बताइएगा महासागरों की सर्वाधिक गहराई जो है कितने मीटर में है? यह आपके ग्यारह हजार तैंतीस मीटर में है। चलिए अगला है कि कौन सा सागर स्थल रुद्ध है? तो कौन सा ऐसा सागर है जो स्थल रुद्ध है? यह आपका हो जाएगा अरब सागर गाइस। कौन सा अरब सागर होगा? अरल नहीं, अरब सागर होगा।
अगला है कि हार्मुज जल संधि किन दो देशों को अलग करती है? तो यह अलग करती है ईरान व यूएई को जो है अलग करती है। जाफना प्रायद्वीप तथा श्रीलंका की मुख्य भूमि को जोड़ने वाला पास कौन सा है? तो गाइस वो आपका पास है Elephanta pass, Elephanta pass correct हो जाएगा। अगला है कि जिब्राल्टर जल, जल संधि किन दो देशों को एक दूसरे से अलग करती है गाइस? तो यह हो जाएगा स्पेन एवं मोरक्को को जो है यह क्या करती है? तो एक दूसरे से अलग करती हैं। दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के दो स्थल अवरुद्ध देश कौन से हैं? तो वो आपके हैं एक तो पराग्वे व दूसरा है बोलीविया। पराग्वे एवं बोलीविया, बोलीविया करेक्ट हो जाएगा। अगला है कि ग्वादर पत्तन किस देश में है? तो बताइएगा जो ग्वादर पत्तन है यह किस देश में है गाइस? तो ये आपके पाकिस्तान देश में है। कैस्पियन सागर कहाँ स्थित है? तो कैस्पियन सागर है गाइस ये कहाँ पे सिचुएटेड है? ये रूस और ईरान के बीच में जो है आपका स्थित है। अगला है कि किस देश को हजार झीलों की भूमि कहा जाता है? तो हजार झीलों की भूमि है वह किस देश को कहते हैं? तो हम लोग फिनलैंड को कहते हैं। कौन सी झील है जो आपको बताना है जो हनीमून लेक कहलाती है? तो जो टिटिकाका झील है गाइस इसी को हम लोग क्या कहते हैं? हनीमून लेक कहते हैं, हनीमून लेक झील कहते हैं। नियाग्रा जलप्रपात किन दो झीलों के मध्य स्थित है? तो बताइएगा जो आपका नियाग्रा जलप्रपात है यह किन दो झीलों के मध्य स्थित है? तो एक तो हो जाएगा इरी एवं ओंटारियो हो जाएगा। सहारा मरुस्थल किस महाद्वीप में है? तो सहारा मरुस्थल आपके अफ्रीका महाद्वीप में है। चलिए अगला है कि सू नहर किसको जोड़ती है? तो बताइएगा जो सू नहर है ये किसको जोड़ती है? यह जोड़ती है सुपीरियर झील को ह्यूरन झील से जोड़ती है। चलिए अगला कि किस महाद्वीप को उसके काफ़ी बड़े भाग में वर्षा की कम मात्रा की प्राप्ति के कारण प्यासी भूमि का महाद्वीप कहते हैं? क्या कहते हैं? प्यासी भूमि का महाद्वीप कहते हैं। तो यह आपका हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। अगला है कि कॉन्टिनेंट ऑफ कॉन्ट्रास्ट्स किसे कहा जाता है? बताइएगा कॉन्टिनेंट ऑफ कॉन्ट्रास्ट्स जो है किसे कहा जाता है? ये कहते हैं एशिया को। एशिया करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि कौन से दो महाद्वीप एक दूसरे का दर्पण प्रतिबिंब प्रस्तुत करते हैं? तो बताइएगा कौन से दो महाद्वीप हैं जो एक दूसरे का जो है दर्पण प्रतिबिंब प्रस्तुत करते हैं? तो ये आपका हो जाएगा दक्षिण अफ्रीका और क्या हो जाएगा दक्षिण अमेरिका तथा अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका तथा अफ्रीका। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर है। तो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का पर्व महाद्वीप का सर्वोच्च जो आपका पर्वत शिखर है वह कौन सा है? तो माउंट कोसियुस्को है। ठीक है, माउंट कोसियुस्को करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि यूरोप की एक पर्वत श्रृंखला है, तो उस कौन सी है गाइस? तो आल्प्स है। जापान की राजधानी टोक्यो जो है यह किस द्वीप में स्थित है? तो आपको बताना है आपका जो होन्शू द्वीप है वह वही आपका क्या है, जापान की राजधानी टोक्यो किस द्वीप में स्थित है? तो होन्शू द्वीप में स्थित है।
अगला है कि सेंकाकू द्वीप के स्वामित्व का विवाद किन दो देशों के बीच है? तो किन दो देशों के बीच है? यह है चाइना और जापान के बीच में। दस्त ए काबिर जो आपका क्या है, ये आपका मरुस्थल है, ये किस देश में स्थित है? तो दस्त ए काबिर जो है यह किस देश में स्थित है? यह स्थित है गाइस ईरान देश में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मरु, आपको बताना है मरुद्वीप किससे संबंधित है? तो मरुद्वीप किससे संबंधित है? यह रेगिस्तान से संबंधित है। विश्व का सबसे बड़ा शीतोष्ण मरुस्थल कौन सा है गाइस? तो तकला मकान जो मरुस्थल है यह क्या है? यह गाइस विश्व का जो है सबसे बड़ा मरु शीतोष्ण मरुस्थल है। अगला है कि कौन सा महासागर उत्तर महा अमेरिका महाद्वीप को स्पर्श नहीं करता है? तो आपका हो जाएगा हिंद महासागर है, या उत्तर अमेरिका महाद्वीप को जो है स्पर्श नहीं करता है। उत्तर अमेरिका महाद्वीप के पश्चिम में कौन सा महासागर है गाइस? तो पश्चिम में जो महासागर है वो आपका प्रशांत महासागर है। नेक्स्ट है कि कौन सा सागर महासागरीय मरुस्थल के रूप में अभिहित है? तो अभिहित है कौन सा है गाइस? तो यह हो जाएगा आपका सार गैसो, जो आपका सागर है सारगैसो सागर, यह क्या है? मरुस्थल के रूप में अभिनिहित किया जाता है। चलिए नेक्स्ट है कि विश्व में किस खाड़ी की तटरेखा सर्वाधिक लंबी है? तो किस देश की जो है खाड़ी की तटरेखा सर्वाधिक लंबी है? वो आपके हडसन की खाड़ी है, हडसन की खाड़ी है। अगला कि कौन सा जल जल डमरू मध्य ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया को पृथक करता है, मतलब कि अलग करता है? तो आपका है गाइस बांस जल डमरू मध्य, बांस जल डमरू मध्य। अगला है कि बेरिंग जल डमरू मध्य अलग करता है, तो किसको अलग करता है? यह आर्कटिक महासागर को प्रशांत महासागर से अलग करता है। कौन सा एक जल डमरू मध्य है जो अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के सर्वाधिक निकट है? तो वह कौन सा है? वो आपका है बेरिंग जल डमरू मध्य। चलिए अगला है कि मसबा मसाबा बंदरगाह किस देश में अवस्थित है? जो आपका मसाबा बंदरगाह है यह किस देश में गाइस स्थित है? तो यह आपका इरिट्रिया में। कहाँ पे स्थित है? तो इरिट्रिया में स्थित है। चलिए अगला है कि चाबहार पोर्ट कहाँ विकसित किया गया? तो चाबहार जो पोर्ट है गाइस यह कहाँ पे विकसित किया गया है? यह ईरान में विकसित किया गया है। कहाँ विकसित किया गया? ईरान में। कौन सा देश युग्म अरल सागर के किनारे है? बताना है कौन सा देश युग्म जो है अरल सागर के किनारे है? यह आपका है कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान। विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात किस देश में स्थित है? तो बताएगा जो विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात है वह किस देश में स्थित है? वह आपके वेनेजुएला में है। चलिए स्वेज नहर कब बनकर तैयार हुई गाइस? तो स्वेज नहर जो बनकर तैयार हुई है ना, वह कब बनकर तैयार हुई है? तो अठारह सौ उनहत्तर में ईस्वी में बनकर तैयार हुई है। अगला है कि स्वेज नहर की लंबाई कितनी है? तो यह आपके एक सौ अड़सठ किलोमीटर है।
अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि कौन सा महाद्वीप पूर्णतः बर्फ से ढका हुआ है? जो आपको बताना है पूर्णतः कहाँ किससे ढका है, बर्फ से ढका है, वो आपका गाइस महाद्वीप है अंटार्कटिका महाद्वीप है, यह पूर्णतः बर्फ से ढका हुआ है। दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर है, तो सर्वोच्च पर्वत शिखर गाइस किसका पूछा है? दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का पूछा है। तो यह क्या है गाइस? ये आपका है माउंट एंकागुआ है। अगला क्वेश्चन है कि अफ्रीकी महाद्वीप के सर्वोच्च पर्वत शिखर हैं, तो जो अफ्रीकी महाद्वीप है उसका सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? ये आपके माउंट किलिमंजारो है, माउंट किलिमंजारो करेक्ट आंसर है। अफ्रीकी महाद्वीप की सबसे बड़ी झील है, तो सबसे बड़ी झील कौन सी है अफ्रीकी महाद्वीप की? यह आपके विक्टोरिया झील, करेक्ट आंसर है विक्टोरिया झील। चलिए अगला कि विश्व के मैदानों का सर्वाधिक विस्तार किस महाद्वीप में है? तो यह आपके यूरोप महाद्वीप में। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा द्वीप कौन सा द्वीप जो है वह द्वीपीय महासागरों के नाम से जाना जाता है? मतलब कि द्वीपीय महासागरों के नाम से, द्वीपीय महाद्वीप के नाम से जाना जाता है, वह आपका है ऑस्ट्रेलिया। अगला है कि किस महाद्वीप को अंध महाद्वीप के उपनाम से जानते हैं? मतलब उसका दूसरा नाम क्या है? अंध महाद्वीप। ऐसा कौन सा आपको बताना है जो आपका महाद्वीप है, वह गाइस है आपका अफ्रीका महाद्वीप। किस महाद्वीप को विकास की अधिक संभावनाओं की विद्यमानता के कारण भविष्य का भंडार गृह कहा गया है? तो आपका है एशिया महाद्वीप को। अगला पॉइंट है कि किस महाद्वीप का विस्तार उत्तरी, दक्षिणी, पूर्वी तथा पश्चिमी सभी गोलार्ध में है? तो यह गाइस क्या है, ये आपका जो अफ्रीका महाद्वीप है ना, करेक्ट आंसर यही हो जाएगा। किस महाद्वीप से होकर कर्क, विषुवत एवं मकर तीनों रेखाएं गुजरती हैं? कौन कौन किसी कर्क, विषुवत एवं मकर जो रेखाएं हैं वह गुजरती हैं, वह कौन सा आपका महाद्वीप है? वह आपका अफ्रीका महाद्वीप है। कौन सा है? अफ्रीका महाद्वीप है। अगला क्वेश्चन है कि किस महाद्वीप में ज्वालामुखी का सर्वथा अभाव पाया जाता है? किसका? तो ज्वालामुखी का जो है अभाव पाया जाता है, वह कौन सा आपका महाद्वीप है? वह आपका है ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन कि विश्व की सबसे लंबी घाटी किस महाद्वीप में स्थित है? जो विश्व की सबसे लंबी घाटी है वह आपको बताना है किस महाद्वीप में है, वह आपके अफ्रीका महाद्वीप में है गाइस। कहाँ है? अफ्रीका महाद्वीप में है। नेक्स्ट है कि किस द्वीप का प्राचीन नाम सैंडविच द्वीप है? सैंडविच द्वीप आपको बताना है किस द्वीप का प्राचीन नाम है, तो यह आपके हवाई द्वीप का जो प्राचीन नाम है वह है सैंडविच द्वीप। चलिए नेक्स्ट है कि किस द्वीप का प्राचीन नाम सैंडविच द्वीप है? तो हवाई द्वीप। इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता किस द्वीप पर स्थित है? इंडोनेशिया की राजधानी क्या है? तो आपको पता होना चाहिए जकार्ता है। यह किस द्वीप पर स्थित है? तो जावा द्वीप पर स्थित है। जापान का सबसे बड़ा द्वीप है, तो जापान का जो सबसे बड़ा द्वीप है ना वह है आपका होन्शू। होन्शू द्वीप है, कहाँ का है? तो जापान का सबसे बड़ा द्वीप है।
चलिए अगला है कि बैरन आई आइलैंड कहाँ है? तो बताइएगा जो बैरन आइलैंड है गाइस कहाँ है? ये आपका अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है। अगला कि कौन सा द्वीप ज्वालामुखी मूलतः है? तो कौन सा द्वीप है जो ज्वालामुखी मूल है? ये आपका है रियूनियन द्वीप। रियूनियन द्वीप करेक्ट आंसर हो जाएगा। दक्षिणी कैलिफोर्निया में कौन सा मरुस्थल फैला हुआ है? कहाँ पे? तो दक्षिणी कैलिफोर्निया में कौन सा मरुस्थल फैला हुआ है गाइस? ये है आपके मोजेव। चलिए अगला कि पृथ्वी के स्थल पृष्ठ का कितना भाग रेगिस्तान है? तो बताइएगा जो पृथ्वी के स्थल पृष्ठ का जो कितना भाग है जो रेगिस्तान है, तो पांचवा भाग है। अगला कि किस महाद्वीप में सेशल्स गणराज्य स्थित है? तो सेशल्स गणराज्य गाइस किस महाद्वीप महासागर में है? या आपके हिंद महासागर में है। चलिए अगला क्वेश्चन आपसे पूछा क्या गया है। चलिए अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया गाइस कि एशिया का उत्तरी महा अमेरिका किसके द्वारा पृथक होते हैं? तो जो एशिया तथा उत्तरी अमेरिका किसके द्वारा पृथक होते हैं गाइस? तो यह पृथक होते हैं बेरिंग जल डमरू के के द्वारा। चलिए अगला है कि सुंडा जल संधि दो देशों के बीच है, उसमें से किस द्वीप जावा है, दूसरा द्वीप कौन सा है? बताइए। सुंडा जो जल संधि है वह दो देशों के बीच में है, उसमें से एक द्वीप का नाम क्या है? जावा। तो आपको बताना है दूसरे द्वीप का नाम क्या है, तो दूसरे द्वीप का नाम है वह सुमात्रा है। सुमात्रा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है कि अफ्रीकी महाद्वीप में कौन सी झील भूमध्य रेखा पर स्थित है? तो बताइएगा भूमध्य रेखा पर स्थित है कौन सी, आपका बताना अफ्रीका महाद्वीप का कौन सी झील, वो आपका न्यासा झील है। चलिए अगला कि पनामा नहर व्यापारिक दृष्टि से स्वेज नहर की अपेक्षा कम महत्वपूर्ण है, तो बताइएगा कम महत्वपूर्ण है किसमें? ये आपका आंसर हो जाएगा गाइस कि घने आबादी देशों का व्यापार पनामा नहर के द्वारा नहीं होता है। चलिए अगला है कि कील नहर किसको जोड़ती है? जो आपका गाइस कील नहर है ये किसको जोड़ती है? या जोड़ती है उत्तरी सागर को बैला बैल्टिक सागर से जोड़ती है। चलिए जापान का सबसे छोटा द्वीप है, तो बताइएगा जापान का सबसे छोटा द्वीप है वो आपका गाइस शिशोकू है, शिशोकू। अगला क्वेश्चन है कि पेटागोनिया मरुस्थल किस देश में स्थित है? तो किस देश में स्थित है पेटागोनिया मरुस्थल? तो यह आपका हो जाएगा अर्जेंटीना। चलिए नेक्स्ट है कि सेचुरा जल सेचुरा मरुस्थल किस देश में स्थित है? तो बताइएगा जो आपका सेचुरा मरुस्थल है गाइस यह किस देश में स्थित है? यह पेरू देश में स्थित है। तकला मकान जल तकला मकान मरुस्थल जो है किस देश में स्थित है? तो चाइना में स्थित है। चलिए अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि किस महासागर की प्रमुख विशेषता प्रवाल भित्ति है? तो प्रवाल भित्ति आपको बताना है यह किस महासागर की प्रमुख विशेषता है? यह है आपका हो जाएगा प्रशांत महासागर।
अगला एक क्षेत्रफल के अनुसार महासागरों का सही अवरोही क्रम बताना है। अवरोही का मतलब क्या हो गया? बड़े से छोटा आपको बताना है, पहले बड़ा फिर छोटा। तो आपका हो जाएगा पहला प्रशांत महासागर, फिर अटलांटिक महासागर, फिर हिंद महासागर, फिर आर्कटिक महासागर। अगला है कि विश्व का सर्वाधिक चौड़ा महाद्वीपीय मग्न तट किस महासागर में स्थित है? तो किस महासागर में स्थित है गाइस? ये आपका हो जाएगा आर्कटिक महासागर। अगला है कि कौन सा महासागर उत्तर दिशा में एशिया महाद्वीप के द्वारा अवरोधित है? तो यह आपका हो जाएगा हिंद महासागर। अगला है कौन सा महासागर एक ओर एशिया को तथा दूसरी ओर उत्तरी अमेरिका महाद्वीप को स्पर्श करता है? तो इसमें बताना है करेक्ट आंसर क्या है? प्रशांत महासागर। अगला है कि अग्निवलय की उपस्थिति किस महासागर में पाई जाती है? तो ये आपका हो जाएगा प्रशांत महासागर। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? प्रशांत महासागर। अगला है कि कौन सी जल संधि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के समांतर स्थित है? तो ये है आपका बेरिंग जल संधि। अगला कि मलक्का जल संधि किन दो सागरों को संयुक्त करती है? तो इसमें हो जाएगा अंडमान सागर तथा दक्षिणी चीन सागर। नेक्स्ट है कि जल डमरू मध्य क्या कहलाता है? तो जल डमरू मध्य है यह दो सागरों को मिलाने वाली संकड़ी जलधारा जो है यह कहलाता है। क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा भू आवेष्टित आवेष्टित देश कौन सा है? तो बताइएगा भू आवेष्टित आवेष्टित जो देश है वह क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा कौन सा है? वह आपका है कजाकिस्तान। चलिए अगला है स्वेज नहर के दोनों सिरों पर स्थित पतन युग्म कौन सा है? तो स्वेज नहर के दोनों सिरों पर स्थित पतन युग्म कौन सा है? तो आपका स्वेज एवं आपका पोर्ट सईद हो जाएगा। स्वेज नहर के उत्तरी प्रवेश द्वार पर स्थित बंदरगाह कौन सा है? तो गाइस कौन सा बंदरगाह है? वो आपका है पोर्ट सईद, करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला कि विश्व की सर्वाधिक खारे जल की झील, जिसे हम लोग क्या कहते हैं? जिसे हम लोग वॉन झील कहते हैं, यह किस देश में स्थित है? तो तुर्की देश में स्थित है। अगला है वह सागर कौन सा है जो भूबद्ध है? तो वह सागर कौन सा है जो भूबद्ध है? वह आपके अरल सागर। अगला है नियाग्रा जलप्रपात कहाँ स्थित है? जो आपका गाइस नियाग्रा जलप्रपात है यह कहाँ पे स्थित है? यह स्थित है यूएसए में। स्वेज नहर के उत्तरी सिरे पर कौन सा पतन स्थित है? तो पोर्ट सईद हो जाएगा, पोर्ट सईद। सेब में कौन सा अम्ल पाया जाता है गाइस? तो सेब में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो मैलिक एसिड पाया जाता है। मैलिक अम्ल जो है आपका सेब में पाया जाता है। अगला है इमली में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो इमली कैसी होती है? खट्टी होती है और खट्टे पदार्थों में टार्टरिक अम्ल पाया जाता है। दूध दही में कौन सा अम्ल पाया जाता है? बताइएगा जो दूध दही होता है गाइस उसमें कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो लैक्टिक एसिड पाया जाता है, मतलब लैक्टिक लैक्टिक अम्ल पाया जाता है। सिरके में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो सिरके में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो एसिटिक अम्ल पाया जाता है, माइकोडर्मा एसिटिक अम्ल पाया जाता है।
लाल चींटी के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो लाल चींटी के डंक में फॉर्मिक अम्ल पाया जाता है। नींबू व खट्टे पदार्थ में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो साइट्रिक अम्ल पाया जाता है। चलिए नेक्स्ट है कि टमाटर के बीज में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो टमाटर के बीज में गाइस ऑक्सैलिक अम्ल पाया जाता है। किडनी की पथरी को क्या कहा जाता है? तो जो किडनी की पथरी होती है उसे कैल्शियम ऑक्सलेट कहते हैं, कैल्शियम ऑक्सलेट। चलिए नेक्स्ट है कि प्रोटीन पाचन में कौन सा अम्ल सहयोगी है? प्रोटीन के पाचन में कौन सा अम्ल है वह सहयोगी है? वो आपका है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। नेक्स्ट है साइलेंट वैली कहाँ स्थित है? जो आपका साइलेंट वैली है यह कहाँ पे स्थित है? तो यह है केरल राज्य में गाइस। कहाँ पे है? तो केरल राज्य में। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो यह आपका गुरुग्राम हरियाणा में स्थित है। अगला कि विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ पे है? तो ये आपको देखने को मिलेगा तिरुवनंतपुरम पुरम में, तिरुवनंतपुरम में आपको देखने को मिलेगा। अगला है सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र कहाँ पे है? तो यह आपका श्रीहरिकोटा में है। अगला है कि भारतीय कृषि अनुसंधान केंद्र कहाँ पे स्थित है? तो ये आपके नई दिल्ली में है। केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? तो ये आपको देखने को मिलेगा कटक, जो कि उड़ीसा राज्य में पड़ता है। अगला है कि हॉकी वर्ल्ड कप 2023 का आयोजन किस देश में हुआ था गाइस? किस देश में होगा? तो भारत में। भारत में आपका हो ही चुका है। हॉकी का जादूगर किसे कहा जाता है? तो हॉकी का जादूगर जो है मेजर ध्यानचंद जी को कहा जाता है। अगला है कि क्योटो प्रोटोकॉल का संबंध किससे है? तो ग्रीन हाउस गैस से है, ग्रीन हाउस गैस इफेक्ट से है। अगला कि आपका जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है इसका संबंध आपको बताना है किससे है। जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है इसका संबंध किससे है? तो ओजोन परत संरक्षण से है। किससे है? ओजोन परत लेयर से है। अगला कि रामसर कन्वेंशन का संबंध किससे है? तो यह है आर्द्र भूमि के संरक्षण से। किसका है? रामसर कन्वेंशन का संबंध। अगला स्टॉकहोम सम्मेलन कब हुआ था गाइस? तो स्टॉकहोम जो सम्मेलन है यह 1912 ईस्वी में हुआ था। अगला है कि विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? जो आपका वर्ल्ड बैंक है इसका मुख्यालय आपको देखने को मिलेगा वॉशिंगटन डीसी में। किसका मिलेगा? तो विश्व बैंक, वर्ल्ड बैंक का मुख्यालय, हेडक्वार्टर। एशियाई विकास बैंक जिसे हम लोग एडीबी के नाम से जानते हैं, इसका मुख्यालय कहाँ पे है? तो इसका मुख्यालय मनीला में है। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम जो है जिसे हम लोग क्या कहते हैं गाइस, जिसे हम लोग यूनेप कहते हैं, इसका मुख्यालय कहाँ पे है? तो इसका मुख्यालय नैरोबी में है। और नैरोबी कहाँ पड़ता है? तो केन्या में। विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो आपको देखने को मिलेगा जिनेवा में।
अब अगला है कि यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो बताइएगा यूनेस्को का जो आपका हेडक्वार्टर है, मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? तो आपको देखने को मिलेगा पेरिस में। अगला है कि एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ पे है? यह आपके लंदन में है। अगला कि पेट्रोलियम उत्पादक देशों के संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो बताइएगा जो आपका पेट्रोलियम उत्पादक देश है संगठन, जिसे हम लोग ओपेक के नाम से जानते हैं, इसका मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय वियना में है। आर्थिक सहयोग और विकास संगठन का मुख्यालय कहाँ पे है? तो OECD का जो मुख्यालय यह कहाँ पे है? तो पेरिस में है। अगला है कि अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन मतलब I L O I L O का जो मुख्यालय है यह कहाँ पे? तो यह आपको जिनेवा में मिलेगा। फॉल्कॉन नाइन रॉकेट किस स्पेस एजेंसी ने लॉन्च किया? तो स्पेस एक्स एजेंसी ने लॉन्च किया है। अगला है कि होप मिशन किस देश के द्वारा लॉन्च किया गया? तो जो आपका होप मिशन है गाइस, यह किस देश के द्वारा लॉन्च किया गया? यह लॉन्च किया गया संयुक्त अरब अमीरात के द्वारा। अगला है कि 2007 में भारत ने 104 सैटेलाइट किस व्हीकल द्वारा लॉन्च किए थे? तो किस व्हीकल के द्वारा लॉन्च किए थे? तो P S L V C thirty seven के द्वारा जो है यह क्या किए थे? सैटेलाइट व्हीकल जो है इसके द्वारा लॉन्च किए थे। शिपकिला दर्रा कहाँ पे स्थित है? तो शिपकिला दर्रा जो है आपके हिमाचल प्रदेश में स्थित है। अगला कि किस दर्रे से सतलुज नदी भारत में प्रवेश करती है? तो आपका जो आप उसमें पूछा है दर्रा पूछा है वो आपका है शिपकिला दर्रा। अगला कि नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है गाइस? तो नाथुला जो दर्रा है यह सिक्किम राज्य में स्थित है। अगला कि बोमडिला दर्रा किस राज्य में स्थित है? जो आपका बोमडिला दर्रा है यह किस राज्य में है? तो अरुणाचल प्रदेश में है। अरुणाचल प्रदेश में मतलब एपी में जो है आपको यह देखने को मिलेगा बोमडिला दर्रा। तुजू दर्रा किस राज्य में है? तो तुजू दर्रा ही आपके मणिपुर राज्य में है। कहाँ पे है साथी? तो आपको देखने को मिलेगा मणिपुर राज्य में। अगला है कि टाइगर स्टेट किसे कहा जाता है? तो जो टाइगर जहाँ पे सबसे ज़्यादा होंगे उस, उसी राज्य को हम लोग टाइगर स्टेट कहेंगे, वह आपका MP Madhya Pradesh. Simlipal tiger reserve कहाँ है? तो सिमलीपाल जो टाइगर रिजर्व है ये आपके उड़ीसा राज्य में है। चलिए अगला है कि नागरहोल टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है गाइस? तो जो नागरहोल टाइगर रिजर्व है ये आपके कर्नाटक राज्य में है। पलामू टाइगर रिजर्व कहाँ है? तो ये आपको देखने को मिलेगा झारखंड राज्य में। अगला है कि टब टडोबा अंधेरी टाइगर रिजर्व किस राज्य में है? तो आपको बताना है जो टडोबा अंधेरी टाइगर रिजर्व है यह किस राज्य में स्थित है? यह है गाइस महाराष्ट्र राज्य में। खजुराहो के मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो खजुराहो के मंदिर का निर्माण चंदेल शासक ने करवाया था, जो कि छतर में पड़ता है। छतर कहाँ है? ये आपके मध्य प्रदेश में है, एमपी, एमपी में है।
अगला क्वेश्चन है कि खजुराहो के मंदिर किस शैली में निर्मित हैं? तो जो खजुराहो के मंदिर हैं क्या ये किस शैली में निर्मित हैं? तो यह है आपके पंचायतन शैली में, पंचायतन शैली करेक्ट हो जाएगा। हुमायूं का मकबरा किस शैली में निर्मित है, मतलब बना हुआ है हुमायूं का मकबरा, यह है चार बाग शैली में, लखनऊ में एक चार बाग भी पड़ता है। अगला है कि पूर्व का ताजमहल किसे कहा जाता है, बताइएगा। बहुत ही अच्छा है, पूर्व का ताजमहल किसे कहा जाता है गाइस? तो हुमायूं का मकबरा है, इसे हम लोग हम जो कहते हैं हुमायूं का ताजमहल भी कहते हैं। हुमायूं का मकबरा को पूर्व का ताजमहल कहते हैं। बताना है बृहदेश्वर मंदिर किस शैली में निर्मित है? जो आपका बृहदेश्वर मंदिर है तो किस शैली में है? ये आपके है द्रविड़ शैली में है। चलिए अगला क्वेश्चन है आपसे पूछा गया है कि बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण किस शासकों ने करवाया था? तो ये कौन शासक थे? ये आपके चोल शासक थे। करेक्ट आंसर हो जाएगा चोल शासक। और बृहदेश्वर मंदिर कहाँ पे स्थित है बताइएगा, कहाँ पे स्थित है? तो तंजौर में है। तो इसी के साथ गाइस आज का सेशन कंप्लीट होता है। 200 क्वेश्चन हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं इस एक सिंगल वीडियो में। और चलिए फिर गाइस इसको आप लोग एक बार और रिवीजन कर लीजिएगा, और आपने अगर हमारी पुरानी वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप वो भी देख लीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा। भगवान करे आपका दिन शुभ हो। And thank you for watching this video.